दुनिया की ताज़ा तरीन खबरों से रूबरू कराता ये है अन्नपूर्णा मीडिया ग्रुप और आप देख रहे हैं पी न्यूज़, खबरों का बादशाह।
नमस्कार, मैं हूं धीरज कुमार दुबे और आप देख रहे हैं पी न्यूज चैनल खबरों का बादशाह। कोरोना को लेकर के पूरे भारत में लॉकडाउन चल रहा है। सड़कों पर, गांवों में, कस्बों में, होटलों में, दुकानों पर सन्नाटा छाया हुआ है। इसी सन्नाटे को कवर करने के लिए हमारे चैनल के पत्रकार नीरज कुमार और भालचंद शर्मा ने जौनपुर की तफ्तीश की। जौनपुर के sujanganj ब्लॉक के तमाम बाजारों में इन लोगों ने भ्रमण किया और तमाम मंदिरों में गए जहां नवरात्र को लेकर के चहल पहल होनी चाहिए थी, वहां बिल्कुल सन्नाटा नजर आया। हम आपको दिखा रहे हैं, ये अभी वीडियो में हमारे साथ जो आप टीवी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये sujanganj का, कह लें जौनपुर का बहुत ही प्रसिद्ध प्राचीन शिव मंदिर है, जिसे gaurishankar धाम के नाम से जाना जाता है। gaurishankar धाम के कपाट भी बंद चल रहे हैं। यहाँ बिल्कुल सन्नाटा छाया हुआ है, एक भी दर्शनार्थी यहाँ पर नहीं दिखाई पड़ रहे हैं। यह कोरोना का असर है, नहीं तो नवरात्र में या सावन में इस शिव मंदिर में इतनी कतार लगती है कि आपको दर्शन करने के लिए घंटों लाइन में रहना पड़ता है। कोरोना को लेकर के जनता इस तरह से सतर्क है, सावधान है कि लोगों ने अपने आप को एक कमरे में बंद कर रखा है। पूरे बाजार में सन्नाटा है। हम आपको पीछे सड़कें दिखा रहे हैं वीडियो में, जो हमारे साथ स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं। पूरे सड़कों पर सन्नाटा छाया हुआ है, एक भी कोई वाहन नहीं दौड़ रहे हैं। यह sujanganj का वो मार्केट है जहां दिन भर लोगों की भीड़ जमा रहती थी, लेकिन आज वही मार्केट इस तरह से सुनसान वीरान पड़ा हुआ है। यह केवल कोरोना का डर है और प्रधानमंत्री जी का निर्देश जो लॉकडाउन का है उसका पालन करने के लिए जनता यहाँ पर बहुत ही सतर्क है और बहुत ही सावधानी के साथ लोग लॉकडाउन का पालन कर रहे हैं। अब हम आपको जो वीडियो दिखा रहे हैं यह sujanganj के एक विशाल मंदिर अम्बा धाम बसरही का है। यहाँ नवरात्र में इतनी भीड़ उमड़ती है कि लोगों का तांता लगा रहता है। आज इस मंदिर को आप देख रहे हैं, इसके कपाट रोज सुबह पूजन के बाद बंद कर दिए जाते हैं। दर्शनार्थियों को यहाँ आने की अनुमति नहीं है। हमारे पत्रकारों ने इसको अपने कैमरे में कैद किया है। आज नवरात्र की स्थिति में एक देवी मंदिर का यह सन्नाटा कोरोना के बहुत बड़े डर को बता रहा है। साथ ही साथ प्रधानमंत्री जी के लॉकडाउन के निर्देशों का पालन करते हुए भी दिख रहा है। हमारे पत्रकार जब sujanganj थाने पर पहुंचते हैं तो थाना भी सन्नाटा में दिखाई देता है। इसका क्या कारण हो सकता है, यह जानने की भी उत्कंठा आपकी जरूर होगी, क्योंकि इतनी भारी मात्रा में यहाँ पर सिपाही हैं, लेकिन उनको लॉकडाउन का पालन करवाने के लिए क्षेत्रों में जो बड़े-बड़े मंदिर हैं, जो बड़े-बड़े दुकानें हैं, मार्केट हैं, उस पर लॉकडाउन का पालन कराने के लिए उनको लगाया गया है। इसलिए थाने पर बहुत कम पुलिसकर्मी दिखाई पड़े। हमारे पत्रकारों ने थानाध्यक्ष से भी बात की। इस दौरान उन्होंने बताया कि हम लॉकडाउन का पूरे क्षेत्र में सख्ती के साथ पालन करा रहे हैं।
हमारे पत्रकार sujanganj के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर भी गए, वहां का जायजा लिया। काफी भारी संख्या में मरीज यहां पर डटे रहते हैं, क्योंकि sujanganj बाजार, sujanganj ब्लॉक जो है ये लगभग 50 से ज्यादा गांव सभाओं को जोड़ता है और वही sujanganj का यह सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र आज सूना पड़ा है, वीरान पड़ा है। इसके पीछे भी कोरोना का ही पूरा असर है। हम आपको दिखा रहे हैं sujanganj से जुड़े छोटे-छोटे बाजार हैं, बेलवार चौराहा है, ये शांतिनगर बाजार है, सब जगह सन्नाटा छाया हुआ है। जहां तक सरकार ने मेडिकल की दुकानों को खोलने का आदेश दिया है, लेकिन लोगों में कोरोना को लेकर के इस तरह का भय व्याप्त है कि मेडिकल की दुकानें भी आपको बड़ी-बड़ी मेडिकल की दुकानें जो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के सामने हमेशा खुली रहती हैं, वो भी बंद नजर आ रही हैं। मार्केट का यह सन्नाटा बता रहा है कि पूरा देश प्रधानमंत्री जी के आह्वान पर, लॉकडाउन के निर्देशों पर कोरोना से लड़ने के लिए किस तरह से सख्ती के साथ लॉकडाउन का पालन कर रहा है। उत्तर प्रदेश सरकार का यह आदेश है कि सुबह 7 से 12 बजे तक जरूरी चीजों की दुकानें खुल सकती हैं। जो आवश्यक वस्तुओं की दुकान है, जिसमें किराना, सब्जी के, दूध के, फल के और मेडिकल की दुकानों को परमिशन है। बावजूद परमिशन के फिर भी दुकानदार कोरोना से डर रहे हैं या प्रशासन के निर्देशों से डर रहे हैं। मार्केट में बहुत सारी किराना की दुकानें नहीं खुल पा रही हैं, बहुत सारे सब्जी और फलों की दुकानें नहीं खुल रही हैं। इसके पीछे दो कारण हो सकते हैं, या प्रदेश सरकार के लॉकडाउन के स्थिति का पालन कर रहे हैं या वो कोरोना से खुद को बचाने के लिए मार्केट में नहीं आना चाहते हैं। हम आपको कोरोना से भयभीत नहीं करना चाहते, हम आपको ये बताना चाहते हैं कि कोरोना एक ऐसी बीमारी है जिससे आप स्वतः बचा सकते हैं अपने आप को। अपने आप को बचाने के लिए आपको एक कमरे में रहना है, किसी बाहरी व्यक्तियों से ज्यादा मेल जोल नहीं करना है। अगर किसी विपरीत परिस्थिति में आपको बाहर निकलना पड़ता है तो आप यह ध्यान रखें कि किसी भी व्यक्ति के साथ कम से कम 1 से डेढ़ दो मीटर तक की दूरी बनाए रखें, क्योंकि इसमें आपकी सावधानी ही आपका बचाव है। अभी तक कोरोना की कोई भी दवा दुनिया में नहीं बनी है, इसलिए इसकी दवा सिर्फ एक है कि लोगों से दूरी बनाई जाए। लॉकडाउन 21 दिन का है, इसका पूरी तरह से पालन किया जाए, उसके बाद हम आप इस बीमारी से लड़ सकते हैं, बच सकते हैं, पूरे देश को बचा सकते हैं। पी न्यूज़ की टीम भी आपसे अपील करती है कि आप अपने हाथों को थोड़ी-थोड़ी देर पर सैनिटाइज करते रहें, साबुन से धोते रहें और कोशिश करें कि घर से बाहर ना निकलें और जब निकलें भी किसी जरूरी काम के लिए तो 1 से 2 मीटर की दूरी जरूर बनाए रखें। आपकी सावधानी ही आपका बचाव है। कैमरामैन भालचंद शर्मा के साथ धीरज कुमार दुबे, पी न्यूज़, jaunpur, उत्तर प्रदेश।